अभी तक में middle education ने लगभग 1000 से ज्यादा स्टूडेंट को टॉप करा चुका है, जिनके परसेंटेज 95 प्लस देखने को मिला है। इस बार आपकी बारी है, मैं उम्मीद करता हूं आप भी टॉप करेंगे और अपने परसेंट को बेहतर बनाएंगे। तो चलिए स्टूडेंट्स, हम पार्ट नंबर सेकंड को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि किस प्रकार से क्वेश्चंस हमारे एग्जाम में देखने को मिल सकता है। पार्ट नंबर फर्स्ट में हम प्रश्न क्रमांक 8 तक कवर कर दिए थे, सेकंड में प्रश्न क्रमांक 9 से कवर करेंगे। तो आप सब तैयार हैं? एक एक चीज को आसान भाषा में समझेंगे, फिर उसके आंसर को देखेंगे। हमारा प्रश्न क्रमांक 9 कह रहा है कि परशुराम के क्रोध करने पर लक्ष्मण ने धनुष टूटते जाने की कौन-कौन सी तर्कें दी हैं। मतलब जब राम भगवान ने धनुष तोड़ा तो परशुराम दौड़े चले, बहुत गुस्सा मारी कि अरे भाई साहब, इस भारत देश की मिट्टी में कौन ऐसा माई का लाल पैदा लिया जिसने शिव धनुष को तोड़ दिया। तो लक्ष्मण बोलते हैं, देख यार परशुराम भाई, शांत बैठ जा, जिस धनुष की तू बात कर रहा है ना, वैसे धनुष को मैंने बचपन में बहुत तोड़ी है। जिस धनुष की तू बात कर रहा है ना, वो कोई बहुत हैवी धनुष नहीं था, बहुत मामूली सा धनुष था, इससे हैवी हैवी धनुष हमने तोड़ बैठे हैं। जिस धनुष की तू बात कर रहा है ना, वो जर्जर हो चुका धनुष, वो खुद खराब था, हमारे भैया तो बस टच किए और टूट गया। इस प्रकार से उन्होंने तर्क दिया था। बाकी इसका आंसर भी दिखाऊंगा, मैं उम्मीद करता हूं तर्क आपको समझ आया होगा। अब आइए आंसर देख लो एक बार, तो तुम्हारे पढ़ाई, पढ़ाई जो कर रहे हो वो और बेहतर हो जाएगा। देखो, पहला पॉइंट, दूसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट, चौथा पॉइंट, ठीक। बाकी वही जो इसमें लिखा है वही middle education आपको बताया है। चलिए, प्रश्न क्रमांक 9 का अथवा कह रहा है, लक्ष्मण ने वीर योद्धा की क्या-क्या विशेषता बताई है। उन्होंने एक चीज ही कहा है, उन्होंने एक चीज ही कहा है कि वीर योद्धा कभी भी स्वयं की तारीफ नहीं करते हैं, अपने बारे में नहीं बताते हैं कि मैं ये चीज हूं। तो लक्ष्मण ने ये चीज को कहा है एंड यही आपको लिखना है, ठीक है। मैं दिखा देता हूं आपको, ये रहा, ठीक। क्या क्या विशेषता है यहां पर है, आसान भाषा में मैंने आपको बता दिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक 10 कह रहा है कि चौपाई छंद का परिभाषा उदाहरण सहित लिखना है। तो सिंपल से यार, चौपाई एक सममात्रिक छंद है, इसमें प्रत्येक चरण पर 16-16 मात्राएं होती हैं, बस इतना तो लिखना था, लेकिन आंसर दिखा देता हूं, ये रहा। चौपाई एक सममात्रिक छंद है, प्रत्येक चरण में 16-16 मात्राएं होती हैं और अंत में दो गुरु होते हैं। यदि याद रहे तो लिख सकते हो, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं। हाँ, एग्जाम्पल जरूर लिखना। रघुकुल रीति सदा चली आई, प्राण जाई पर वचन न जाई। इसे कहते थे अयोध्या के राजा, राजा दशरथ कहते थे कि रघुकुल रीति सदा चली आई, प्राण जाई पर वचन न जाई। मतलब हमारा प्राण चला जाएगा चला जाएगा, लेकिन जो हमने वचन दिया था उसको जरूर निभाएंगे। चलिए, इसी का अथवा कहता है कि लक्ष्मण की बातें से परशुराम पर क्रोध क्यों आया, मतलब परशुराम क्रोधित क्यों हो गए। तो लक्ष्मण की बातें सुनकर के वो इसलिए क्रोधित हो गए थे क्योंकि लक्ष्मण ने उनको बहुत भला बुरा सुनाया कि यार तू अपने आप को बहुत महान बता रहा है, तू क्या चीज है, तू मुझे जानता नहीं है। इस प्रकार से उन्होंने बहुत अभद्र भाषा का प्रयोग किया था और व्यंग मार करके बोला था, इसलिए वो भड़क उठे थे। बाकी यहाँ पर देख लो, लिखा गया है।
चलिए साइड करते हैं। नेक्स्ट कहता है प्रश्न क्रमांक ग्यारह, सेनानी ना होते हुए भी चश्मा वाले को लोग कैप्टन क्यों कहते थे? ऐसा क्या रीजन था कि उन्हें लोग कैप्टन कहकर के बुलाते थे? तो सिंपल सा रीजन ये था कि जो वहां पर मूर्ति थी ना, तो मूर्ति पर वो चश्मा लगा दिए थे। ठीक, अब देखो आंसर यहां पर लिखा गया है, सेनानी ना होते हुए भी चश्मे वाले को लोग कैप्टन इसलिए कहते थे क्योंकि उनके मन में देशभक्ति और देश प्रेम की भावना थी। नेताजी का चश्मा जो, नेताजी की मूर्ति जो चश्मा विहीन थी, उनका हृदय आहत हुआ था और उन्होंने नेताजी के मूर्ति पर चश्मा पहनाया था। मतलब देश के क्रांतिकारी के प्रति अपार श्रद्धा थी, इसलिए लोग उन्हें सेनानी कहते थे। मतलब ये तो सेना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अथवा कहता है नेताजी सुभाष चंद्र बोस की मूर्ति को देख करके लेखक के मन में कौन सी कमी खटकी? तो लेखक के मन में यही कमी खटकी कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस जो चश्मा पहनते हैं और इस मूर्ति में उन्होंने चश्मा पहना ही नहीं है। ठीक है, यहाँ पर देख लो वही आंसर लिखा गया है, मूर्ति पर चश्मा नहीं दिख रहा है, उन्हें चश्मा की कमी खटकी, बस यही लिखना है। ठीक है, जो मैं सुना रहा हूं ना तुमको यार, वही सब लिखना है। नेक्स्ट कहता है कि कैप्टन कौन था, वह मूर्ति के चश्मे को बार बार क्यों बदल देता था? तो कैप्टन कोई नहीं था, कैप्टन एक दुकान वाला था और वो चश्मे को इसलिए बार बार बदल देता था कि जब भी कोई ग्राहक आता था ना तो चश्मा देखता था, क्योंकि चौराहे पर ही मूर्ति लगी थी तो चश्मा डेली पहनाते थे, तो चश्मा देखता तो बोलता था यार जो चश्मा लगा है किस पे, सुभाष चंद्र बोस की मूर्ति पर, वही चश्मा चाहिए। तो वो क्या करते थे, उस चश्मे को निकाल के लाते थे, उनको दूसरा चश्मा पहनाते थे और चश्मे को बेच देते थे, इसलिए बार बार बदल देते थे। आंसर क्या लिखोगे ये भी दिखा देता हूं। ठीक है, वन सेकंड जस्ट वेट, ये रहा जी, ये आंसर रहा, आप इसका फोटो क्लिक कर सकते हैं। साइड करते हैं। नेक्स्ट इसी के अथवा कहता है कि नेताजी की मूर्ति पर कौन सी कसर खटकती थी और क्यों? वही चश्मा खटकती थी क्योंकि उनकी मूर्ति पर चश्मा नहीं लगा था। आसान भाषा में यही उत्तर है, बाकी लिखना कैसे है ये भी दिखा देता हूं, ये रहा। ठीक, पूरा पढ़ लेना, यही लिख के आना है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट कहता है तेरहवां नंबर, भगत की पुत्र वधू उन्हें अकेले क्यों नहीं छोड़ना चाहती थी? इनकी भी कहानी सुन लो। क्या हुआ था, भगत की कोई बेटा नहीं था, ठीक है, और भगत अकेले बचे थे, उनका तबीयत भी खराब रहता था, उनका स्वास्थ्य भी गड़बड़ रहता था। उनकी पुत्री कहती थी ना यार कि हम अकेले इनको नहीं छोड़ेंगे क्योंकि इनका देखभाल कौन करेगा, इसलिए वो उन्हें अकेले नहीं छोड़ना चाहती थी। यहां पर लिखा है इसका आंसर, स्क्रीनशॉट ले लो। ठीक है, देखो यहां पर क्या चीज लिखा है, वह उनके लिए भोजन और दवा दारू का प्रबंध करना चाहती थी। वो दारू थोड़ी ना पीते थे, दवा ठीक है, दारू नहीं, दारू नहीं लिखना चाहिए, ठीक है, लेकिन किताब वालों ने चलो छाप दिया छाप दिया, लेकिन अपन को ध्यान रखना है। अथवा कहता है कि झिलमिल सितारों की रोशनी में नहाया गंतोक लेखिका को किस तरह सम्मोहित कर रहा था, इसका आंसर आप हमें देंगे कमेंट सेक्शन में लिख करके। आपके लिए एक होमवर्क तो होना चाहिए ना यार, होना चाहिए ना। मैं मैं भी तो जानूं तुम्हारी पढ़ाई कितनी चल रही है, तुम कितने प्रिपेयर हो अपने एग्जाम के लिए करे, क्योंकि कल ही एग्जाम है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा चौदह नंबर कहता है कि जयशंकर प्रसाद एंड सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की काव्यगत विशेषताएं लिखनी है। इसके लिए मैंने पीडीएफ शेयर किया है, व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर किया है, टेलीग्राम पर शेयर किया है, तो वहां से देख लेना। और अगर अभी तुमको नहीं मिला है ना तो पीडीएफ को मैं अगेन शेयर कर दूंगा। बढ़िया खुद मैं लिखा हूं, अपने बढ़िया टाइपिंग करवाया हूं, तो वो चीज मैं तुमको दे दूंगा। स्वयं प्रकाश का, यशपाल का, ये चारों चीज का दे दूंगा, चारों व्यक्ति का, आप वहां से देख लेना। बढ़िया ट्रिक दिया हूं, ठीक है, उसमें आपको ट्रिक मिलेगा, आपको फिर रचनाएं मिलेगा, जीवन परिचय कैसे लिखते हैं उसका ट्रिक मिलेगा, फिर रचना एकदम आसान भाषा में, ठीक है, फिर भाषा और शैली कैसे प्रयोग की एकदम आसान भाषा में, जो जो लिखना चाहिए एग्जाम में वही वही चीज दिया हूं, देख लेना, बहुत फायदा मिलेगा, क्योंकि अभी तक में दस हजार से बच्चे, दस हजार से ज्यादा बच्चे इसका फायदा उठा चुके हैं। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न क्रमांक सोलह कह रहा है कि मुहावरे का अर्थ देना है और वाक्य में प्रयोग करना है, ठीक है, ये भी दिखा देता हूं। पहला नंबर कहता है अक्ल का दुश्मन, दूसरा नंबर कहता है अंगूठा दिखाना, तीसरा नंबर कहता है कि आग में घी डालना, और चौथा बस्ती है, ठीक है। अक्ल का दुश्मन होता है मतलब मूर्ख व्यक्ति, और अंगूठा दिखाना मतलब कोई चीज से इंकार करना या मना करना है, धोखा देना, और आग में घी डालना मतलब होता है गुस्से को बढ़ाना। तो ये रहा भाई साहब आपके सामने पहला, दूसरा, और आग में घी डालना ये रहा तीसरा, ठीक। तो आप यही सब लिख करके आना है आपको। चलिए साइड करता हूं। नेक्स्ट कहता है कि संधि और समास में अंतर बताइए, क्या होता है संधि और क्या होता है समास, आइए ये भी मैं दिखा देता हूं, ठीक है। कौन सा है, सोलह का अथवा है ना, हाँ, तो इसका आंसर मिलेगा आपको ये रहा, संधि और समास में डिफरेंस, डिफरेंस बिटवीन संधि एंड समास, इंग्लिश में संधि समास को संधि समास ही कहते हैं, ठीक है। ये रहा एक दो तीन चार, चार है, ठीक है, तो चार में से चारों आपको अच्छे से कंठस्थ याद कर लेना है। आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि भोलानाथ अपने साथी को देख करके सिसकना क्यों भूल जाता है, ठीक है। सिसकना मतलब वो रो रहा था, बहुत फेसक फेसक के रो रहा था, जैसे तुम रोते ना, मम्मी कूटती थी छोटे में, अब तो खैर बड़े हो गए, अब तो कुटाई नहीं होती होगी, हो सकता है किसी की अभी भी कुटाई हो जाती हो, बहुत उदंड हो गए है ना, कुछ को कुछ करते होगे तो मम्मी आके कूट देती होगी। तो जब भोलानाथ की कुटाई होती थी ना तो रोता था बहुत, तो सिसकना क्यों भूल जाता था, वो क्या होता देखो, अपने दोस्तों को देखता था ना तो उसको सारी बातें आ जाती थी कि यार हम लोग इस तरह खेलते थे और जाएंगे तो इस तरह खेलेंगे, तो खुशी के मारे रोना भूल जाता था ना। बचपन में तुम्हारे साथ भी ऐसा हुआ, जब मम्मी कूट देती थी तुम रोते रहते थे, तो मम्मी खिलौने ला के देती थी, ले बेटा खेल ले, मत रो रे, है ना। तो ये रहा इसका आंसर, स्क्रीनशॉट ले लेना, बाकी वही लिखना जो मैंने आपको बता रखी है। आगे देखते हैं, अथवा कहता है कि मूर्ति पर लगे सरकंडा का चश्मा क्या उम्मीद जगाता था। अरे भैया सरकंडे का चश्मा ना, बहुत प्रश्न आ रहा है यहाँ से एग्जाम में, बहुत ज्यादा, और बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है यार। trimasik छोड़ भाई, तेरे वार्षिक में आएगा यहां से क्वेश्चन, ये सरकंडे वाला, ठीक है। तो ये देखो सरकंडा वाला, ठीक है, और इसका आंसर ये रहा। सरकंडे का चश्मा हलदार साहब को बहुत आनंदित हुए थे और देशभक्ति के लिए रोमांचित हो उठे थे, बस यही लिखना था। आगे बढ़ते नेक्स्ट अठारह नंबर क्या कह रहा है, एक सेकंड, अठारह नंबर कह रहा है कि काव्यांश का संदर्भ, प्रसंग और अर्थ लिखना है। तो आइए फटाफट हम आपको काव्यांश दिखा देते हैं कि कौन सा पूछा गया है, ठीक है, जो यहां पर डाला है क्वेश्चन में वो वाला। तो इसका ये रहा, क्या है, सूर्य समर है ना, तो ये रहा, ठीक, ये ये रहा आपका संदर्भ, ये रहा प्रसंग, ये रहा भावार्थ, बस इतना तेरे को लिखना था। चलो भाई पेज पलटाते हैं, आगे क्वेश्चंस को देखते हैं। आगे अथवा क्या कहता है, मधुप गुनगुना कर, मधुप गुनगुना कर, मधुप मधुप, ये रहा मधुप वाला, देख लो, ये रहा संदर्भ, ये रहा प्रसंग, ये रहा भावार्थ, इतना आपको लिखना है यहां तक। गॉट इट, इतना कंप्लीट करेंगे। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न क्रमांक 19 कह रहा है निम्नलिखित गद्यांश की संदर्भ प्रसंग अर्थ लिखिए। ठीक है, इस गद्यांश का लिखना है, आओ गद्यांश का भी दिखा देते हैं कैसे लिखोगे। तो ये रहा संगमरमर वाला, ठीक है, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। और नेक्स्ट क्या कहता है, अथवा में नवाब वाला दिया है ना, तो नवाब वाला भी दिखा देता हूँ भाई, तुम सब देख लो, सब देख लो, बस मन ला करके पढ़ते जाना। ये देखो तीसरा नंबर नवाब वाला, ठीक है, अब इसे पेज पलट देता हूँ, ये रहा संदर्भ प्रसंग और व्याख्या, ये लिखना है तीनों चीज, ठीक है। चलिए नेक्स्ट कहता है हमारा प्रश्न क्रमांक बीसवां, नीचे दिए गए अपठित गद्यांश को पढ़ करके और प्रश्न का उत्तर देना है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, इस गद्यांश को ध्यान से पढ़ो भाई, मैंने पढ़ रखी है, ताजमहल के बारे में लिखा है, ठीक है, और जो प्रश्न पूछा उसको उत्तर देना है। तो पहला जो प्रश्न पूछा है ना, उसका उत्तर ये रहा ताजमहल और महात्मा गांधी और लोकतंत्र, ये तीन उत्तर लिखना है। जो दूसरा प्रश्न पूछा है ना, उसका उत्तर ये रहा गांधीवाद से लेकर के और सुविधाजनक है, यहां तक लिखना है। अब देखो नेक्स्ट जो तीसरा प्रश्न है ना, जो तीसरा प्रश्न है कि ताजमहल का क्या महत्व है, तो ये रहा इसका आंसर, यहां से लेकर के लिखते लिखो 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 लिखो, यहां तक लिखना है, ठीक। नेक्स्ट कहते हैं जो चौथा प्रश्न है ना, उसका आंसर यहां से लिखना है, कड़वे सच से, ठीक है, यहां तक, और लोकतंत्र की। और जो पांचवा उत्तर है ना, जमाना बदलने के लिए क्या आवश्यक है, इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, तो जमाना बदलने के लिए इसका आंसर आप स्वयं ढूंढ लीजिए, है ना। इसका आंसर मैं बता देता हूं, ये यहां से है, अब इतना पढ़ लेना यार, हिंट दे दिया हूं, आगे जाओगे तो यहां तक, चलो बता ही देता हूं रे, यहां तक है लो, है ना, तुमको नहीं तो बोलोगे यार सर एक और बता देते, लो पांचवा नंबर कंप्लीट। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न क्रमांक 21 करा कि वार्षिक परीक्षा की तैयारी के लिए पिताजी और माताजी को पत्र लिखना है, ठीक है। नेक्स्ट अथवा कह रहा कि शाला शुल्क माफी के लिए आवेदन पत्र लिखना है प्राचार्य साहब को, तो ये भी दिखा देता हूं। एक तो तुमको करना पड़ेगा यार, ठीक है, ये वाला तुमको करना पड़ेगा ऊपर वाला, बाकी नीचे वाला मैं दिखा देता हूं, है ना भाई, कुछ तुम भी करो यार, है ना, सब मैं करके दे दूं तो फिर क्या मतलब, मैं बता देता हूं कैसे कैसे पढ़ना है। चलो ये रहा इसका आंसर, स्क्रीनशॉट ले लो। आगे बढ़ते नेक्स्ट कहता है बाईसवां नंबर, पर्यावरण की सुरक्षा के विषय पर माँ बेटे का संवाद लिखना है। मतलब माता और बेटा बात कर रहा है कि मम्मी पर्यावरण की सुरक्षा कैसे की जाए, तो मम्मी बताती है, सिखाती है। तो ये रहा भैया, ठीक है, ये लिखोगे, फिर आगे ये लिखोगे, ये यहाँ तक। बाकी ये तो तुम अपने से लिख सकते हो, है ना, जैसे पर्यावरण को बचाना है तुम मम्मी और मम्मी से और तुम कैसे बात करोगे, तो बस अपना बात लिख देना, खत्म, इतना सरल था। संवाद का ही पूछना सबसे सरल होता है संवाद। नेक्स्ट कहता है कि आपको रूपरेखा सहित निबंध लिखना है। रूपरेखा भी लिखना भाई, देख लो, और निबंध भी लिखना है। तो रूपरेखा पहले लिखना, तब निबंध लिखना, तभी जाकर के पूरा नंबर मिलेगा। देखो, सिनेमा पर समाज का प्रभाव, शिक्षित बेरोजगारी, दैनिक जीवन में महंगाई का सॉरी असर <laughs> और शिक्षा के क्षेत्र में इंटरनेट की उपयोगिता। भाई दिखा देता हूं, कोई एक तो देखा ही लो तुम, इंटरनेट की उपयोगिता ही देख लो।
है ना, कोई भी एक देख लो, बाकी तो तुम तो कर जाओगे, जो तुमको ठीक लगे वो तुम लिख लेना। चलो तो इसको देख लेना यार, ठीक है। अब मुझे ढूंढने में टाइम लगेगा, है ना, कहाँ पर ये लिखा है तुम देख लेना, ये तो क्वेश्चन बैंक में अवेलेबल होता ही है। चलिए तो मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो काफी पसंद आया होगा। अगर पसंद आया, बहुत कुछ समझ आया है आपके लिए, क्वेश्चन पेपर जो कि प्रैक्टिस पेपर है फायदेमंद रहा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना ताकि उनको भी फायदा मिल जाए। एंड जल्द ही मिलेंगे आपके सामने हम सेट नंबर ए के साथ। सेट नंबर ए का थोड़ी सी मैं दिखा देता हूं किस प्रकार से रहेगा। इस प्रकार से रहेगा सेट नंबर ए, और इसको जल्द ही मैं सॉल्व कराने वाला हूं। वीडियो को एंड करता हूं, एग्जाम के लिए ऑल द बेस्ट।